Rajpath पर आपका स्वागत है। मैं हूं हरिकेश कुमार सिंह, राजनीतिक विश्लेषक और चिंतक। हमारे साथ मौजूद हैं सौरभ वाजपेयी जी। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इस समय देश की विचारधारा कैसी चल रही है, क्या खास है, क्या बदल रहा है और क्या बदलने की ज़रूरत है।
देखिए, मूल रूप से तो जो राष्ट्र की विचारधारा है उसी को बदलने का एक उपक्रम चल रहा है। मसलन हम लोग ये मानते हैं कि इस देश की जो विचारधारा है वो उसके स्वाधीनता संग्राम से निकली हुई है, और आप देख रहे हैं कि पिछले 7 सालों के दौरान पूरी आज़ादी की लड़ाई के ऊपर जिस तरह अलग-अलग तरीके से हमले हो रहे हैं, नेहरू जी का विलिफिकेशन कैंपेन चलाया जा रहा है, गांधी जी की जयंती के दिन गोडसे जिंदाबाद का जो ट्वीट किया जाता है, स्टॉर्म कर दिया जाता है। तो दरअसल जिस विचारधारा पर यह देश टिका था उस विचार, इस विचारधारा को ही बदलने के प्रयास चल रहे हैं। तो ये कोई छोटी-मोटी चीज़ नहीं है। मतलब कभी-कभी होता है कि आपने ऊपर की मंजिलें बदल दी, कोई बात नहीं, लेकिन आपने नींव बरकरार रखने दी। यहाँ पर नींव बदलने की कोशिशें चल रही हैं और इस वजह से हम लोग बहुत चिंतित हैं कि अगर हमारी बुनियाद, हमारी विचारधारा, हमारी नींव बदल दी गई तो यह देश जो हमारे स्वतंत्रता संग्राम से निकला हुआ देश है, वैसा देश फिर ये नहीं रह जाएगा। इसकी प्रकृति कुछ और होगी, इसका स्वरूप कुछ और होगा।
यहाँ एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद होते हैं, उस समय भी हमें ये सोचना है कि हम भविष्य में कैसे बनेंगे, क्या करेंगे, कैसे जाएंगे। ऐसा लगता है कि इस समय भी उसी तरह की समस्या जन्म ले चुकी है और उसी तरह से सोचा जा रहा है।
देखिए, बिल्कुल, अ, बहुत वाजिब सवाल है आपका, क्योंकि 47 के पहले आप देखिए तकरीबन, अ, 40-50 सालों से, मैं कहूँगा अठारह सौ चौरानवे से ये प्रक्रिया शुरू हो गई है कि जब भारत आज़ाद होगा तो कैसा होगा, और लाला लाजपत राय और तिलक महाराज भी इस बात पर चिंतन करने लगे हैं, क्योंकि सबको पता है कि अगर अंग्रेजी राज के खिलाफ लड़ना है तो किसी न किसी दिन तो इसको उखाड़ फेंकेंगे, लेकिन जब उखाड़ फेंकेंगे तो क्या होगा, तो भारत कैसा होगा इसका एक सपना बुना गया और उसको अचीव करने के बहुत क्रमिक ढंग से प्रयास किए गए और उसमें सफलताएं भी मिली काफ़ी हद तक, लेकिन काफ़ी हद तक असफलताएं भी मिली। तो एक, एक आरंभिक राष्ट्रवादी हुआ करते थे, बहुत कम लोग आजकल भारत के इतिहास के बारे में जानते हैं, लेकिन सुरेंद्रनाथ बनर्जी वो कहते थे कि India is a nation in the making, Bharat राष्ट्र बनने की प्रक्रिया में है। तो ये जो प्रक्रिया है ये बड़ी लंबी है। उन्नीस सौ सैंतालीस से तो हम कहेंगे कि उसके राष्ट्र बनने की प्रक्रिया शुरू हुई थी, लेकिन जैसे अगले 30-40 साल के द-, आ-, बाद में सांप्रदायिक चुनौतियाँ उसे मिलने लगी। और ये याद रखिए, ये वो सांप्रदायिक चुनौतियाँ हैं जो बंटवारे की वजह बनी थी बहुत बड़ी। मतलब जब ये मुस्लिमों के भीतर सांप्रदायिकता बहुत ज़्यादा घर कर गई तो उसके बाद हिंदुस्तान का एक बंटवारा हुआ। और नेहरू जी बहुत साफ-साफ कहते थे कि अगर बहुसंख्यक आबादी के भीतर यानी हिंदुओं के भीतर सांप्रदायिकता घर कर गई तो ये फांसीवाद की तरफ जाएगी। तो अचानक से हम देखते हैं कि सत्तर एक साल के बाद हम फांसीवाद के मुहाने पर जा कर के खड़े हो गए हैं। और यहीं पर वो जो प्रक्रिया थी वो उस पर एक बड़ी बाधा आ गई है, बड़ी एक हिंडरेंस पैदा हो गई है। और मुझे लगता है कि आज़ाद भारत कैसा होगा, उसका जो सपना उन्नीस सौ सैंतालीस से बुनना शुरू किया गया था वही अभी पूरा नहीं हुआ है। और इस वजह से हम लोग हमेशा कहते हैं just go back to the past, अपने इतिहास की तरफ देखो, अपने अतीत की तरफ देखो, अपनी जड़ों की तरफ देखो कि हम क्या थे।
इतिहास जब पढ़ा जाता है सौरभ जी, हम पढ़ते वक्त एक भी एक चीज़ अक्सर देखते हैं कि कोई कोई ऐसा पीरियड आता है जिसे हम अंधेर युग कहते हैं या अंधकार काल, उसमें पता नहीं चलता है कि एग्जैक्टली हुआ क्या। क्या आज़ादी के बाद ये वो काल चल रहा है?
निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि पिछले 20-25 साल से जो प्रक्रिया देश के भीतर चल रही थी और पिछले 7 साल खास तौर पर मैं कहूँगा कि भारतीय इतिहास जब लिखा जाएगा, समसामयिक इतिहास जब लिखा जाएगा तो इस पर एक अलग चैप्टर होगा और उसे शायद अंधयुग के तौर पर ही पहचाना जाए।
अब थोड़ा सा एक अलग परिप्रेक्ष्य है। कांग्रेस जो 1885 की थी, जो 1950 में थी और जो अब है, कितना अमूलचूल परिवर्तित है और कितना बदलाव की ज़रूरत या कितनी उसकी सुधार की ज़रूरत है?
देखिए, 1885 में तो बीज पड़ा था और 1950 के भीतर जो कांग्रेस की आप बात कर रहे हैं उसने आज़ादी की लड़ाई जीती थी और उसके सामने खुला आसमान था इस राष्ट्र के निर्माण करने का। निश्चित रूप से वो गांधी और नेहरू की कांग्रेस थी। और आज की कांग्रेस, हम लोग हमेशा कहते हैं कि शायद हमारे इमेजिनेशन की कांग्रेस ना हो, आज़ादी की लड़ाई से निकली वो पुरानी कांग्रेस ना हो, लेकिन मैं आपको गांधी जी की हत्या के 3 दिन पहले का एक उनका लिखा हुआ एक लेख, उसमें से कुछ दो लाइनें अगर आपको बताऊं तो आप कांग्रेस की ज़रूरत समझ पाएंगे। गांधी जी 27 जनवरी 1948 को कांग्रेस की स्थिति नाम से एक लेख लिखते हैं और उस पर वो कहते हैं कि कांग्रेस ख़त्म नहीं हो सकती, कांग्रेस मिट नहीं सकती, इसने आज़ादी की लड़ाई लड़ी है और जीती है, कांग्रेस के साथ यह राष्ट्र ख़त्म हो जाएगा। तो अगर कांग्रेस ख़त्म होती है तो ये राष्ट्र ख़त्म हो जाता है। इसलिए कांग्रेस का एक सिंबॉलिक मीनिंग इस देश को ज़िंदा रखने के लिए बहुत बड़ा है। इसलिए मैं इस बहस में पड़े बिना कि आज की कांग्रेस,
नहीं, लेकिन इसमें एक विरोध भी हमको मिलता है ना कि जब गांधी कहते हैं कि मैं ज़र्रे से भी गांधी कांग्रेस से बड़ी कोई पार्टी खड़ी कर सकता हूं, और ये भी हो सकता है कि कांग्रेस की ज़रूरत अब ख़त्म हो जानी चाहिए क्योंकि जब आज़ादी मिल जाती है तो इसकी रेलेवेंसी ख़त्म हो जानी चाहिए। इन दोनों विरोधाभासों को आप कैसे जोड़ रहे हैं?
देखिए, वो जो आपने पहला प्रसंग लिया वो नमक सत्याग्रह का जो प्रपोजल था, वो कई सारे नेताओं को लग रहा था कि नमक जैसी छोटी चीज़ पे कौन सा आंदोलन होता है, अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ रहे हो, कोई बड़ा मुद्दा लाओ, ये नमक जैसी कौन सी छोटी चीज़ है। तो गांधी जी ने कहा कि अगर ये रेजोल्यूशन पास नहीं होता तो मैं इसी की बालू से एक नया आंदोलन खड़ा कर दूंगा। उसका संदर्भ भिन्न है। लेकिन जो दूसरी बात आपने कही, दरअसल उसमें कोई तथ्य है ही नहीं।
उन्नीस सौ छियालीस के बाद से कांग्रेस की जो वर्किंग कमेटी है वो इस बारे में चिंतन करने लगी है कि आज़ादी तो लगता है मिलने वाली है, नई कांग्रेस का स्वरूप क्या होगा। तो गांधी जी भी सोच रहे हैं, ram manohar lohiya ने भी लिखा है, आचार्य जुगल किशोर ने भी एक ड्राफ्ट तैयार किया है। बहुत सारे कांग्रेस के नेता कि भविष्य में कांग्रेस का स्वरूप क्या होगा इस पर विचार कर रहे हैं। गांधी जी को जब हत्या हुई है जिस दिन, उस दिन सुबह गांधी जी ने अपने सचिव प्यारे लाल को पहला रफ ड्राफ्ट सौंपा और उन्होंने कहा कि इस ड्राफ्ट को जरा पढ़ करके करेक्शंस लगा करके देना। उसी शाम उनकी हत्या हो जाती है। तो चूंकि ये बहुत ही भावना का विषय था कि गांधी जी का अंतिम जो लेख है वो हमें हरिजन में छापना है, तो उसका जो टाइटल दिया गया वो टाइटल दे दिया गया गांधी जी का आखिरी वसीयतनामा। तो वहाँ से ये मिसकंसेप्शन जनरेट हो जाता है कि गांधी जी कांग्रेस को ख़त्म करना चाहते थे। गांधी जी तीन दिन पहले, मैंने आपको बताया कि कांग्रेस की स्थिति के समय में वो कह रहे हैं कि कांग्रेस ख़त्म होगी तो यह राष्ट्र समाप्त हो जाएगा। गांधी जी कांग्रेस को ख़त्म नहीं कर रहे हैं, गांधी जी कांग्रेस की भूमिका के विस्तार की बात कर रहे हैं। और वो ड्राफ्ट साफ साफ दिखाता है कि लोक सेवक संघ की जो अवधारणा है वो क्या है। और मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि गांधी अगर कुछ समय तक जीवित रह जाते तो शायद आज हम जहाँ हैं वहाँ नहीं होते, कहीं और होते।
कन्हैया कुमार एक वैचारिक रूप से देखा जाता है कि कम्युनिस्ट विचारधारा के व्यक्ति हैं, उनका कांग्रेस में आना एक डेंट माना जा रहा है बार बार कांग्रेस के लिए। आप ये बदलाव स्वरूप देख रहे हैं या कुछ और?
देखिए, मैं कन्हैया के कांग्रेस में आने को अलग तरह से देखता हूँ, क्योंकि मैं ये जानता हूँ तमाम सारे लोग जब वामपंथ कहते हैं तो वो एक सिंगल ब्रैकेट बनाते हैं, सारे वामपंथी एक हैं। लेकिन जिन लोगों ने वामपंथ का इतिहास पढ़ा है वो जानते हैं कि वामपंथ के अंदर भी सैकड़ों धड़े हैं, सैकड़ों छोटे-छोटे जो है अलग-अलग विचारधाराएँ हैं। कन्हैया कुमार जिस ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन का मेंबर रहा या कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का जो मेंबर रहा, वो एआईएसएफ आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लेती है। और कन्हैया, चूँकि अगर मैं जितना उसको जानता हूँ, कन्हैया हमेशा डांगे, पीसी जोशी वगैरह की बात करता रहा और कम्युनिज्म के भीतर पीसी जोशी, डांगे, मोहित सेन की एक बड़ी राष्ट्रवादी विचारधारा है जो कांग्रेस के साथ हमेशा आने की बात करती थी या कांग्रेस को मजबूत करने की बात करती थी। आप सीपीआई के तमाम नेताओं के मैं आपको नाम गिना दूं, बीके गर्ग हुआ करते थे, वो कहते थे कि देखिए दूसरी पार्टियां गलती करती हैं तो वो भुगतती हैं, लेकिन कांग्रेस अगर गलती करती तो देश भुगतता है, और ये सीपीआई के लोग हैं और वो कहते हैं कि कांग्रेस को मजबूत करना पड़ेगा। तो कन्हैया जिस परंपरा से आता है वो परंपरा दरअसल एक तरह से कांग्रेस को मजबूत करने की परंपरा है। लेकिन अगर कोई धुर वामपंथ से कल को कांग्रेस में आए और उसको आच्छादित करने लगे तो मैं कहूँगा कि नहीं, अभी आपको रुकना चाहिए, आपको कांग्रेस के।
एक बड़ा सवाल इस समय जो उभर रहा है मेरे मन में कि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवाद के नारे दे करके और उसी की बात कर करके लगातार युवाओं को, मैं कह रहा हूं कि ओतप्रोत से भर भी रही है और कुछ भटका भी रही है।
राष्ट्रवाद और राष्ट्र प्रेम, इन दोनों में कोई अंतर है? इनकी ज़मीन में कोई अंतर है या दोनों एक हैं?
देखिए, कई सारे लोग इसमें एक अंतर समझाने का प्रयास करते हैं, लेकिन मैं कहता हूँ कि देखिए, आम लोगों के लिए जो टेक्निकल डिफरेंस है वो मायने नहीं रखता। राष्ट्रवाद है क्या? अगर मैं कहूँ कि स्वाधीनता संग्राम से निकला हुआ राष्ट्रवाद है, वो तो बड़ा इंक्लूसिव राष्ट्रवाद है, वो तो सबको समेट के चलता है। अगर आप सामान्य तरीके से देखें तो जो स्लोगन हम लोग आज से 10 साल के 20 साल के पहले जो है अपने स्कूलों में अक्सर सुना करते थे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, ये जो इंक्लूसिव नेशनलिज्म का जो विचार है, ये किसी माइनॉरिटी को कुचलने पर तो नहीं टिका हुआ है, ये किसी की जो है मॉब लिंचिंग पर तो नहीं टिका हुआ है। वो राष्ट्रवाद जानता है कि देश बनाना बनाना पड़ता है, और अगर देश बना, जो चीज़ बनाई जा सकती है वो चीज़ बिगाड़ी भी जा सकती है। तो देश बनाने की ताकतें और देश बिगाड़ने की ताकतें एक दूसरे के समानांतर काम करती रहती हैं। तो जो राष्ट्रवाद है, हुआ क्या है कि सांप्रदायिकता ने राष्ट्रवाद की खाल ओढ़कर लोगों को मूर्ख बनाया है, और इसी वजह से हम कहते हैं कि अगर सच्चा राष्ट्रवाद, जो स्वाधीनता संग्राम से निकला राष्ट्रवाद लोगों को बताया जाए तो वो समझ पाएंगे कि दरअसल ये खाल ओढ़ करके रंगा सियार आया हुआ है। ठीक है, ये राष्ट्रवाद नहीं है, ये तो दरअसल सांप्रदायिकता है और संप्रदायवाद है। मैं इस संदर्भ में अगर एक चीज़ आपको इसका सूत्रीकरण करके समझाने की कोशिश करूं तो आज़ादी की लड़ाई से निकला हुआ जो राष्ट्रवाद है, उसकी सबसे बड़ी जो चुनौती, उसका सबसे बड़ा जो शत्रु एक तरीके या अपोनेंट उसको कहें तो सांप्रदायिकता है। तो ये राष्ट्रवाद बनाम सांप्रदायिकता की लड़ाई होती थी, और इन्होंने क्या किया कि सांप्रदायिकता के अंदर ही राष्ट्रवाद को समाहित करने का प्रयास कर लिया है। तो मैं मानता हूँ कि ये झूठ और फरेब पर खड़ा खड़ी एक राष्ट्रवाद की परिभाषा है, जिसको किसी न किसी दिन ध्वस्त हो जाना है।
इतिहास पर भी कोई प्रभाव पड़ रहा है इस समय?
निश्चित रूप से पड़ रहा है। देखिए, राज्य सत्ता के ऊपर जब आपका अधिकार हो जाता है तो आप तमाम तरीके से फ़र्क डाल सकते हैं। जिस तरीके से दिल्ली यूनिवर्सिटी के करिकुलम में परिवर्तन किए गए और सीबीसीएस चूँकि पूरे देश में एक जैसा करिकुलम लाने की कोशिशें पहले से ही शुरू हो गई हैं। अभी आज जिस जिस मौके पर हम खड़े हुए हैं कि jaiprakash narayan और lohiya के कंट्रीब्यूशन को निकाल दिया गया, हम सुनते हैं कि कैसे राजस्थान की टेक्स्ट बुक से nehru को निकाल दिया गया। देखिए, इतिहास जो है ना वो चेतना का निर्माण करता है, जिसे इतिहास बोध कहते हैं। आप लोगों को जैसा इतिहास पढ़ाएंगे वैसा ही समाज का निर्माण होगा। तो हम लोगों ने जिस तरह का इतिहास पढ़ा, हम उसकी पैदाइश हैं, हम उसका उत्पाद हैं। लेकिन अगर वो इतिहास ही बदल दिया जाएगा, उसकी जगह पर झूठ रख दिया जाएगा, झूठ परो, परोसा जाएगा, तो जो अगली पीढ़ी होगी निश्चित रूप से उस पर प्रभाव पड़ेगा और ये बड़ा नुकसान होगा हमारे समाज का। इसलिए मुझे लगता है कि गैर सांस्थानिक प्रयास इतिहास को पढ़ाने के बढ़ाए जाने चाहिए।
बड़े संदर्भ की बात है कि इतिहास पढ़ते वक्त युवाओं को बड़ा सतर्क होकर पढ़ना पड़ता है और ये समझना होता है कि इतिहास में कोई भी लाइन अगर कही गई है या कोई पंक्ति कही गई है तो उसके बीच में क्या कहा जाता है। आगे भविष्य की चेतनाओं को समझने के लिए और कैसे हमारा देश भविष्योन्मुख हो, इस बात के लिए आपको सतर्क रहना होगा। आप देखते रहिए rajpath TV, सबसे पहले भारत।